जेल जाना होगा अगर आपका भी Account Freeze हुआ है तो cyber crime के द्वारा। यानी अगर आपके भी Account में कोई ऐसा fraud ट्रांजैक्शन हुआ है जिसको लेकर आपके Account Freeze हुए हैं तो आपको जेल जाना पड़ सकता है, थाने जाने पड़ सकते हैं, कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। इसलिए सावधान हो जाएं। अगर Account Freeze हुआ है तो ऐसा नहीं है कि आप हाथ पे हाथ धरे बैठे रहें भगवान भरोसे। कुछ कदम आपको लेने हैं जिससे अरेस्ट से आप बच सकें और आपका समय, पैसा और मानसिक परेशानी भी। हर रोज़ हमारे पास सवाल आते हैं। जो एक सवाल आया है कि सर cyber crime ने मेरे Bank Account Freeze कर दिया है, मैं ऑनलाइन बैटिंग करता था, वहाँ से पैसा आया तो फ्रीज़ कर दिया, मैं क्या करूँ, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन, परेशान हूँ, मेरे पास बैटिंग का पैसा आया है, मैंने कोई fraud नहीं किया है। बहुत से लोग ऐसे gaming apps, fraud apps, betting app, cryptocurrency app, Telegram task, prepaid job scams से पैसे आते हैं, जिसके बाद आपके खाते को ब्लॉक कर दिया जाता है। आपको लगता है भैया इसमें मैंने क्या गलत किया, मैंने काम किया था, पैसे आए हैं, या फिर मैंने किसी को सर्विस दी थी। लेकिन आपको समझना होगा कि जो पैसा आपको भेजा जा रहा है वो पैसा कहीं ना कहीं cyber fraud का है और सामने वाला जिसका वो पैसा है वो कंप्लेन करता है, वो पैसा फिर आपके खाते में आया है, इस वजह से आपका Account ब्लॉक होता है। इस चीज़ को आप पहले समझ लें। यानी हो सकता है कि जिसने आपको पैसा भेजा हो वो सही हो, लेकिन उसके पास जो पैसा भेजा है किसी थर्ड पर्सन ने, उस बंदे ने कंप्लेन की हो, जिसकी वजह से उसका भी Account ब्लॉक होगा और फिर आपका भी ब्लॉक होगा। आमतौर पे ऐसे बहुत से लोग हैं जिनको टेलीग्राम पे, WhatsApp पे ऑफर्स आते हैं जॉब के, लोग करते हैं डेढ़ सौ, पाँच सौ, सात सौ, पंद्रह सौ, कुछ पैसे गंवाते भी हैं और Account Freeze हो जाता है। कुछ लोग gaming apps खेल रहे होते हैं, वहाँ Account Freeze हो जाता है। कई बार cryptocurrency पे आपने कोई crypto अपना से, सेल किया, सामने वाले से पैसे लिए, उसके बाद पता चला कि सामने वाले ने कोई कंप्लेन कर दी, या जो पैसा आपको भेजा वो एक्चुअली किसी fraud का था, किसी के साथ उन्होंने fraud किया था, इसकी वजह से आपका Account भी फ्रीज़ हो गया और आप पे एक तरीके का FIR और केस दर्ज हो गया। Because account freeze होने का मतलब भी है कि सामने वाले ने कंप्लेन की है। इनिशियली कंप्लेन होते ही Account फटाफट फ्रीज़ किया जाता है। अब आता है पार्ट पे इन्वेस्टिगेशन का। जब FIR होती है तो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है। पूछताछ के लिए आपको WhatsApp के माध्यम से, फ़ोन के माध्यम से नोटिस भेजकर थाने बुलाया जाएगा। आपसे आपके Account के आपकी आइडेंटिटी पूछी जाएगी, सोर्स ऑफ इनकम पूछा जाएगा। मामला अगर कोर्ट में जाता है तो वहाँ पे आपको बेल लेनी पड़ सकती है Account को unfreeze कराने के लिए, या फिर किसी प्रॉब्लम में भी आप फंस सकते हैं। तो अगर आपका भी Account बेवजह फ्रीज़ हुआ है तो सबसे पहली बात है कि आप भी कंप्लेन करें। जो अमाउंट आपको रिसीव हुआ है किसी fraud ने भेजा है या अब आपको पता चला है, जिससे कि आपके पास एक डिफेंस रहे।
कि हाँ मेरे साथ भी ऐसा fraud हुआ था या फिर मैं ऐसे किसी फेक betting app में मैंने पैसा लगाया था, मेरा भी इतना लॉस हुआ है, मैं एक तरीके का खुद विक्टिम हूँ, इसलिए मेरे पे कोई एक्शन ना लिया जाए। Bank account से जुड़े हुए न जाने कितने सवाल हैं, सारे सवालों का जवाब मिलेगा आपको। आपका भी कोई सवाल है आप हमें WhatsApp करें, नीचे कमेंट करें, कोई प्रॉब्लम है सॉल्यूशन आपको मिलेगा, जिससे आपका समय, पैसा, मानसिक परेशानी बचे, परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है।